आज शेहरे हैदराबाद के ग्रेटर हैदराबाद हो या सेबराबाद हो या राज़कुंता हो यहाँ पर ट्राफिक का मसला भूद बड़ा है साब आज शेहर में ट्राफिक पुलिस की जानिप से कए बड़े बड़े जंक्शन से चवरस से है उन्नों को बंक कर दिया गया है दूसरी बात जो टर्निंगा है टर्निंगों को भी बंक कर दिया गया है तिसरी बात बात जगा वन वे भी किया गया है तो मैं खास सवर पर आपको तवज़ दिलाना चाहता हूँ साथ ये इतने सुब चीजां करे बाद भी दो दो घंटे ट्राफिक जाम रह रही है और खास सवर पर मैं आज से 15 दिन पहले हाइटेक सीटी के तरफ देखा एक एम्बिलेंस में एक पेशन्ट महाँ पर उसका इंतेखाल हो चुका उसकी वज़े एक ही थी बारिश हुई बारिश की वज़े से हैटेक सीटी से बंजार एल की तरफ जाने के लिए दो घंडे तक ट्राफिक जाम थी और ट्राफिक पॉलिस जो है खाली वो लोग क्यामरे लेकर जो भी जा रहे हैं उनकी फोटू खिंच रहे हैं ट्राफिक पोलिस का ये काम है कि आप ट्राफिक को कंड्रोल में करिए ये नहीं कि खालियाब आपको एक तारगेट दे दे रहे उनके हियर आफिसर जैसा कि DCP साब हो या ACP साब हो एक दिन में आप इतने गाड़ियों के चालान माल के लाना मुझे इसमें टाइम होना साब और एक एक चीज़ आपको बताना चाता हूं साब मैं बाद जगा कई बच्चे रोतेवा फोन करें के साब ट्राफिक की वज़े से हम एक्जाम में जाने को देरी हुई आज हमारे को एक्जाम में बिठाया नहीं गया बोलके हमारे पार्टी के पिर्सिजेंट सदर महतरम नखिवे मिलत अलहाज बेरेशर असुद्दिन उईसी साब को एक स्टूडेंट फोन करके बोलते हैं के साब मैं ट्राफिक में फस गया था एक मिनट की देरी होने के वज़े से कालेज में नहीं बिठाया मैं वो कालेज का नाम गरीब आटो चलाने वाले उल्लों को चालाना कर रहे घरीब ठेला बंडी वालों को ऐसे कए जनों को साब मैं एक ऐसा MLC हूँ ड्राइंग रूम का MLC नहीं हूँ मैं मंजी सित्याद मुस्लिमीन का पब्रिक का MLC हूँ मैं 24 घंटे अवाम के दर्मियान में रहत हूँ गरी उसको ले गया कि सुल्तान बादार पीएस में उसके पर केस बुक करें क्या साब गरीब अजमी कारोबार नहीं कर सकता क्या बताईए आप गरीब अजमी अपना पेट पालने के लिए अपने बच्चें को पालने के लिए कारोबार रोट के उपर नहीं कर सकता क्या कए सालो मादापूर की रोड देखिए कितनी ट्राफिक जाम रहती है दूसरी चीज़ साब कुकट पली से बीएच चेल पटन चोरू तक कितनी ट्राफिक जाम रहती है आप देखिए गच्ची बोली से लेके हाइटेक सीटी तक और सिकंद्राबास से लेके बंजारहल तक आप देखिए साब खायरताबाद बेगम पेट कितनी ट्राफिक जाम रहती है लकडी का पूल से आप महिधी पडलम देखिए मासर प्रेंग से महिधी पडलम रेती बोली से टोली चोगी तक कितनी ट्राफिक जाम रहती है मैं यह आपको डिटेल में बताने का मकसद यह यह कि पोलीस का जो महिकुमा है ट्राफिक पोलीस का महिकुमा यह कोई काम नहीं कर रहे हैं साब इनको एक टारगेट दिया जा रहा है कि आप क्यामरा ले लो आप फोटू ले लो आप रोडीजम करो आप देखिए कए जगा दाल अब्दुला गुर थेले में खाली फोटू ले ले रहें डरागे बच्चों से हजार दो हजार रुपे चालानाद ले रहें कई बच्चे रोते वाँ फोन करें के साब हमारी गाड़ी पकड़ लिए ट्राफिक पॉलिस वाले ये बता रहें के साब तेरी गाड़ी के ओपर पांच हजार के चालाने हजार रुपे तू दे दे हम छोड़ दिंगे साब ये खानून है ये पॉलिस है ये पॉलिस पब्लिक को सपोर्ट करने के लिए है ये नहीं कि पब्लिक के ओपर जूलुम करने के लिए नहीं है आपको हर एक एक चीज़ बताना चाहता हूं साब कोटी से M.J. मार्किट देखिए आप कितनी ट्राफिक जाम रहती बेगम बजार मेन ओल सीटी को जाने की रूट है महाँ पर कितने घंटों ट्राफिक जाम रहती है देखिए साब MJ मार्किट और बेगम बजार और हाइबिड्स मलक पेट दिलसुब नगर अंबर पेट तो मैं आपके जरीए मैं बताना चाहता हूं साब कि पोलिस का जो महकुमा है वो लोग ऐसा फैशनिस कर रहे हैं कई मैं S.I.I.E. को देख रहा हूं कई C.I.E.E. को देख रहा हूं उनको इनिफाम दिये उन्हों इनिफाम पर रहना तोपी पेन कर रहे ना तोपी पेन कर न रहे थे असीना चारा कर ऐसा ठहर के बात करते हैं साब यह क्या है साब अवाम के पर जलुम हो रहा है एक तो इन्नों की वजे से कई accidents हो रहे हैं市 रोडों के पर ट्राफिक पॉलिस की वज़े से मैं आपके जरीय से गुदारिश करना चाहता हूँ हमारे पॉलिस के जो शेयर हैदराबाद के कोतवाल साब है और साइबराबाद के कोतवाल साब है राच्छ कुंडे के कोतवाल साब है मैं इन्नों से गुदारिश करना चाहता हूँ कि जितन तरीखे से अवाम को लूट नाय लूट रहे हैं, घरीब लोगों को लूट रहे हैं, हर एक जनों को जलूम कर रहे हैं, खाली यहां तक आप देखिए आप आटीसी के बस जहां पर रुकते हैं, वहां पर एक बस तेड़ी लगा देते हैं, उसके पिछे लाइन लगती है, वह नहां बताना वो लोग को किस तरीखे से यहां पर आप आटी सी के बस ठहराना बोलकर मेरे दिल में बहुत तकलिफ है साथ ट्राफिक का जुलुम भूद होते जा रहा है इसके उपर पॉलिस का महिकुमा आज शेहरे हैदराबाद का असम्बली के साम में इतने बड़े चौरस को बन कर दिये साथ उसके वज़े से क्या फाइदा हो रहा बताईए आप फिर भी ट्राफिक जाम है इसके उपर पॉलिस कमिशनर जवाब नहीं देते हैं साथ जब मली से त्याद मुस्लिमिन जब कभी भी सवाल करती है तो साथ हम देखेंगे हम करेंगे मगर कब करेंगे स साथ कब आवाम कुछ उलत पहुंचाएंगे आज बड़े-बड़े बातां कर रहे हैं ठैर कर बोर रहे हैं कि फ्रैंडली पोलिस नहीं है तो फ्रैंडली पोलिस नहीं है तो क्या रौडी इदम की पोलिस है साथ आप बताईए आप इसके उपर हुकूमत का भी नाम बता हम हो रहा है साथ मैं हुकूमत के जो जुमेदार है उनको भी कहना चाहता हूं साथ के ट्राफिक के उपर जो ट्राफिकbok अवदेदार है ट्राफिक डिपाटमेंट जितना है उनके उपर सकते सक्त नोट लेना क्याएंगे आज तेलंगाना का अपना टियल सीटी है ये गेटर हैदराबाद इसमें किस तरीखेसे एप काम करना है देखिए वक्षी की तरीखेसे ौप ये रहला है इसको गारनों। से टोपी दी गई है उसका ड्रेस दिया गईआ है उसको जूता दिया गईआ है वो ड्रेस पे रहकर वो डूटी करना साथ मैं आपके जरीय मैं बताना चाहता हूं साथ हुक relied इसके अबर सीरियस से सीरियस एक्शन लेना चाहिए साथ और मैं हमारे इंचाज मिनिश्टर से मैं तबख्वू रखता हूँ कि वो डैनमिक हमारे इंचाज मिनिश्टर है वो इसके उपर काम करेंगे पॉलिस कमिशनरों को बुला कर बात करेंगे करके ट्राफिक के मसले को हल करेंगे और मंजिस इत्याद मुसलिमीन साब हमेशा घरीबों के साथ है फुटपार्ट टेला बंडी पे काम करने वालों के साथ है मंजिस इत्याद मुसलिमीन आटो चलाने वालों के साथ है घरीबों के साथ है अगर गरीबों के उपर ट्राफिक पोलीस हो या लाइन आडर पोलीस हो जुलुम करेंगी तो मंजी सत्यादुल मुस्लिमीन खामूश नहीं बैठेंगी इन लोग का ताखुप करेंगी मंजी सत्यादुल अब नहीं कामशाला नो प्रवतों दुर्शित इसकलता ताथा मधिगायरू देक्षा माट्राटाने कावकाश मीचिननंगे मीक कुमुंदुगा धन्यवादल